ये पिछले कुछ जनू से जो गटनकम विधान सभा के अंदर चल रहा है उस सारे गटनकरम की जानकारी महामहिम राजयपाल महोदे जी को हमने दी है और खास्तोर से जिस तरह से बिधान सभा के अध्यक्ष महोदे जी ने विपक्ष के साथ भैवार किया है और जो रुखा पनाया है उस संदर में हमने जानकारी देए अब बज़ट सत्र हिमाचल प्रदेश में आजकल चला है बिधान सभा में और बज़ट सत्र में जो कट पर वोटिंग होती है और वोटिंग के सबाए अगर वाइस वोटिंग ऑपोजिशन वालों को कर्वीन सिंग ना लगे तो वहां डिविजन ऑफ वोट जो है वो मांगने का अधिकार है और हमने उसी के लिए आग्रह किया था लेकिन दो बार आग्रह करने के बाफ़ूद भी ह हमारी बात को नहीं सुना गया हॉस को एर्जान कर दिया गया और ऐसी सूरत में जब सारी चीजों को ले करके हम अध्याश मोदे जी से मिलने से लिए सारे विधायक जा रहे थे तो मार्शल खड़े कर दिये और मार्शल खड़े करके विधायकों के साथ जो जिस परकार से बवार हुआ है जखके मुक्य हुई विधायक घायल हुए है घायल हुए है गले से पकड़ लिया विधायकों को मार्शल के मादें से याज तक हिमाचल परदेश की बिधान सबगे अंदर कभी नहीं हुआ और उसके बात जब हम उनको मिलने के लिए उनके आफिस में परदेश है तो यह सब दुर्भागे पून परस्तिती है और दूसरी बात में इस बात को लेकर के जरूर कहना चाहता हूं जो घटना कम घटित हुआ है हिमाचल परदेश में राजसभा के चुनाप के परिनाम आने के पश्चा बारती जनता पार्टी के हमारे जो प्रत्या जो जीतने के जो सारी चीजें गटना करम जो घटित हुई है सब महां पर उसमें अगर हम देखे हैं तो वर्तमान में कॉंग्रेस की सरकार को सटा में रहने का कोई अधिकार में है यह में कहना चाहता हूं और वो अभी जो जानकारी हमने इस अंदर में खास्तोर से जो घट जिस परकार से वहार विधान सबादेक्ष का है वह हमारे विजायकों को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि कॉंपरटिवली बजट को पारिट किया जा सके यह यह एक आशंका है जो हम जाहिए कर रहे हैं और इसके अलाबा मुझे यह भी मालूम पड़ा जो नोटिस दिये हैं जो जिन उन्हें वोट दिया है और उनको नोटिस दे करके कि आपके ओपर जुआ हमारा देड़ बज़े का समयता है कि यह उसमें तो उसमें जो डिफेक्शन लौ है जो एंटी दिफेक्शन लौ है उस पर उनने कहा कि आपके खिलाब कारेबाई और о्प उरसे जो मन्शाइ जारी की जारी है वो फी एक संभावना है। और यह मं बहुत सारि चीजिटीं को वह करने जा रहे है üçृ को की जी मताविक नहीं है। राज्यसभा में September 1 वीफ जारी नहीं होता है। वीफ जारी की चेह है लेकिन उसमें एलेक्शन कमिशने डारेक्शन दी जिसमें वो फिर वो चूप होगए उसके बाद को जवाब ने दिया और उसके बाद अब जब इसमें जो है वो दल वदल कानून का कोई रोल ही नहीं है। उसके बावजूद भी विधायकों को प्रताडित करके, तंग करके, उनको परिशान करके इस परकार के कारवाई करने की दिशा में वो आगे बढ़ रहे हैं और मैं समझता हूँ, ये उनकी बॉकलाट है, और कॉंग्रेस की सरकार हमारी बज़ा से नहीं, अपने कारून से संक्रट में इतने ही गया इन टोटल कितने विधायक है सर्थ, तो आप लोगे टच में हैं सर्थ अपने कारे बज़ेट के बज़ेट पर जो डिवीजन हम मांग रहे हैं, उसको हमारा के लिए भूट के लिएक है कि इन सारी चीजों को ना पहले बचाते हैं, लेकिन इतना मैं जुरूर कहना चाहता हूं, कॉंग्रेस जो है, वो मेंडेट खो चुकी तो जैराम ठाकुर, पूर्व मुख्यमंत्री उनकी बात आप सुन रहे थे, और आखरी जो वाक्यों उन्होंने अभी कहा और आपने सुना, वो बहुत मेहते हैं तैंक यो, पूर्व मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर कह रहे हैं, के सुख्धू सरकार के पास बहुमत नहीं है, और कॉंग्रेस बहुमत खो चुकी है, विधान सभा में बहुत सारी बातें उन्होंने कहीं, लेकिन उसकी समरी ये थी, उसका निशकर्श ये है, और वो कहना ये चाहते है, के कॉंग्रेस सरकार के पास विधान सभा में बहुमत नहीं है, और कल जो कुछ हुआ और जो कुछ हो रहा है, उसके लिए कॉंग्रेस स्वाइंग दिया से बात की तो उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने बहुमत खो दिया है और ये जो कुछ हुआ है उसके लिए कॉंग्रेस वाइंग जबैदार है ये बात जैराम ठाकुर ने कही और उनका कहना है कि कॉंग्रेस सरकार बहुमत साबित करे उन्होंने ये भी कहा कि उन्होंने सरकार बहुमत साबित करे। बजट पर वोट का डिविजन भी मांग सकती है। और खास्तोर से जिस तरह से विधान सभा के अध्यक्ष महोदे जी ने विपक्ष के साथ ब्यवार किया है। तो रुखा पडाया है। उस संदर में में जानकारी दीए। दिविजन ऑफ वोट जो है वो मांगने का अधिकार है। और हमने उसी के लिए आग्रे किया था लेकिन दो बार आग्रे करने के बाब दूद भी हमारी बात को नहीं सुना गया। हुआ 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 है।